भयंकर धमाकेदार और मस्त मस्त सेशन करते हैं, जहां पे हम लोग सारी की सारी साइंस को ठा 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 करके क्लियर कर रहे हैं। हम लोग भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जैव विज्ञान तीनों के तीनों विज्ञान को एक ही क्लास में एकदम फुल पावर, जोश और उम्मीद के साथ सॉल्व कर देते हैं। तो आज आपकी क्लास 12 बजे <coughs> मेरे दोस्तों इसीलिए रखी क्योंकि हमारा टेस्ट है आज, तो आप लोग रेडी हो? तो जो जो लोग रेडी है फटाफट से मैम लिख दो I am ready ready ready, दिखा दो आज क्वेश्चन। आज हमें बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है अपनी तैयारी को जोरदार और बेहतरीन बनाने के लिए। तो जल्दी से सेशन के लिंक को कॉपी करके फटाफट करके शेयर कर दो यार, जितने लोगों में शेयर कर सकते हो। आज आपका प्यार पूरा का पूरा चाहिए और आप लोगों का साथ भी चाहिए ताकि सेशन हम एकदम फुल ऑन हिट कर सकें। तो जल्दी से सेशन में लाइव आ जाएं। जिन जिन को क्लास अच्छी लगी लाइक ठोके बिना नहीं जाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों ठीक है, आज आपकी क्लास है 12 बजे, थोड़ा सा टाइम आज के लिए चेंज है सिर्फ क्योंकि आज टेस्ट है। आया शनिवार, पार्टी करने को तैयार, मैंने आपको हमेशा जैसे ही बताया। तो 12 पीएम पे आज आपकी क्लास थी, ठीक है। वैसे क्लास का टाइम 6 पीएम ही रहेगा, तो don't worry, class हमेशा 6 बजे ही रहेगी, इसमें कोई शक नहीं है कि आपकी क्लास 6 बजे ही होगी दोस्तों, 101%। लेकिन आज आपका टेस्ट है इसलिए मैंने टेस्ट आपका 12 पीएम पे रखा है कि 12 बजे सभी लोग क्लास के अंदर लाइव आ सकें, मेरे साथ जुड़ सकें। और जो क्वेश्चंस हमने अब तक देखे हैं, प्रैक्टिस किया, मैंने आपको बहुत कुछ सिखा दिया फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के अंदर। मैं चाहती हूँ कि मैं भी देखूं कि यार आपको कितना आता है। एक टीचर हमेशा चाहता है कि अपने स्टूडेंट्स की प्रोग्रेस को खुद से देखे कि यार मैंने इतना कुछ पढ़ाया, मैं देखूं तो सही कि कितना आप लोगों को आया, कितना नहीं आया, ठीक है। तो मिहिलेश कह रहे हैं कि ma'am I am ready, Krishna ji भी रेडी हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट रेडी हैं, ठीक है। नहीं सोनी, आज 6 बजे क्लास नहीं होगी दोस्तों, आज 12 बजे आपका टेस्ट है, 6 पीएम पे आज आपकी क्लास नहीं होगी, तो आज 12 बजे ही आप लोगों की क्लास होगी। फ्रेंड्स वैसे अगर मैं आपको बात बताऊं तो मेरी आज छुट्टी होती है, ठीक है, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा होता है कि यार क्लास लेनी जरूरी है क्योंकि आप लोगों का पेपर है, ठीक है। तो इसीलिए क्लास जो है मैंने आप लोगों की सुबह रखवा दी कि बाय चांस कुछ इमरजेंसी पूर्वक मैं रात को अब 10 बजे है एक क्लास, एक क्लास मेरी 6 बजे होती है यूट्यूब पे, कभी इमरजेंसी पूर्वक कहीं जाना पड़ जाता है अगर बाय चांस, ठीक है, तो ऐसा ना हो कि क्लास मिस हो, तो 10 बजे, रात के 10 बजे वाली क्लास मैंने 10 AM पे ले ली, उसमें आपका टेस्ट ले लिया, और आपकी 6 बजे क्लास मैंने 12 बजे ले ली ताकि आपका कोई नुकसान किसी भी प्रकार का ना हो और मैं आपकी क्लास लूं, ठीक है। मेरे दोस्तों EMRS की भी डेट आ गई है और बिहार शिक्षा भर्ती की डेटें भी आपकी रिवाइज हो गई हैं। तो अभी रिवाइज डेट के हिसाब से हम लोग सेशन के अंदर जो जो स्टूडेंट EMRS की तैयारी कर रहे हैं वो भी मेरे साथ <clears throat> live जुड़ेंगे। मंडे से ठीक 6 बजे हम लोग लाइव आएंगे, EMRS TGT PGT में भी आग लगाएंगे और बिहार TGT PGT का तो वादा जैसे मैंने किया ही हुआ है आपका पेपर क्वालिफाई कराने का, वो भी क्लियर करवाया जाएगा। तो are you guys ready?
प्राइमरी के लिए जो क्लास है बाबू त्रिपाठी वो आपकी टेन पीएम पे होत-, अ, टेन पीएम पे रात को होती है। अभी सुबह मैंने दस बजे उसका टेस्ट लिया है। ये टेट पीआरटी के चैनल पे होती है। कहाँ? टेट पीआरटी। ये टीजीटी है, ये हायर लेवल की है, ये विषय के लिए पढ़ रहे अस्सी नंबर के लिए। जो जो लोग रेडी हैं जल्दी से एक थम्स अप चैट के अंदर मुझे दे दें ताकि मैं आपको क्वेश्चंस दिखाने शुरू कर दूं कि ये रहा पहला सवाल। तो गाइज आर यू रेडी? तो देखते हैं कितनी जोरदार तैयारी मेरे स्टूडेंट्स की हो गई है जो कि मैंने करवाई है। आज अपने नंबर कमेंट सेक्शन में वीडियो के नीचे मेरा एक एक स्टूडेंट लिख के बताएगा कि मैम मेरे इतने नंबर आए। <clears throat> टोटल हमने इतने क्वेश्चंस करे जिसमें से मैम मेरे मार्क्स इतने हैं। तो चलो अब कहानी को करते हैं शुरू। हम लोग थम्स अप आ गया है, ठीक है। केमिस्ट्री फिजिक्स के क्वेश्चंस करवा दो सभा, केमिस्ट्री फिजिक्स बायो मैं तीनों के क्वेश्चंस कराऊंगी, तुम टेंशन मत लो, आने वाले बनो। ये रहा आपका पहला सवाल, टीजीटी पेपर में पूछा गया और ये आपका टेस्ट है। तो एक क्वेश्चन का राइट आंसर पूरी की पूरी क्लास लगाएगी क्योंकि ऑलरेडी मैंने क्वेश्चन बहुत पहले करवाया था आपको। क्वेश्चन कहता है कि जो लेजर सिस्टम होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है अपने पर्यावरण को मॉनिटर करने के लिए, उसे रेडार कहते हैं, सोनार कहते हैं, लेडार कहते हैं या फिर लीडार कहते हैं। जल्दी से मुझे चैट के अंदर बता दें कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। चलिए फ्रेंड्स, इसे क्या कहते हैं, सोच के आंसर करना <coughs> सभी लोग। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है। जिस जिसने रॉन्ग आंसर लगाया सभी लोग चैट के अंदर लिडार लिख देंगे। लिडार इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों। इन्वायरमेंट को, अगर आपको पर्यावरण को मॉनिटर करना है तो हम जिस डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं उसे लिडार कहा जाता है। ये हमारे इन्वायरमेंट को मॉनिटर करने में मदद करती है। आपके पर्यावरण को चेक करिए, पर्यावरण को टेस्ट करने में आपकी लिडार मदद करती है। याद में रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कुछ स्टूडेंट्स ने रॉन्ग आंसर दिया दोस्तों। पिछली क्लास बहुत पहले जब मैंने स्टार्टिंग ली थी सेशंस की, तब मैंने क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करवाया था। एनबीएस टीजीटी के अंदर ये क्वेश्चन आपको पूछा गया। अगला सवाल कहता है ये reaction between acid and base. मेरे दोस्तों अम्ल और क्षार के बीच में जो आपका रिएक्शन होता है उसे हम क्या कहते हैं? सब ऑल्टरेशन रिएक्शन कहते हैं, आप उसे संघनन अभिक्रिया कहते हैं, उदासीनीकरण कहते हैं या फिर ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। फिर से एक टीजीटी एग्जाम का क्वेश्चन, कम ऑन गाइस, जल्दी से पूरी की पूरी क्लास बताएगी इसका राइट आंसर क्या है। <laughs> बिल्कुल सबा ने सही किया, कहा कि जो सोनार होता है ना, basically sound navigation and ranging इसकी फुल फॉर्म है। सोनार का काम क्या होता है दोस्तों, आपके जो समुद्र है उसके अंदर अगर कोई वस्तु प्रेजेंट है, कितनी दूरी पे प्रेजेंट है, किस डायरेक्शन में मूव कर रही है अगर मूव कर रही है, और कितने वेग से मूव कर रही है, ये चीज सोनार बताता है। पर्यावरण को टेस्ट करने के लिए सोनार नहीं, लिडार आपकी हेल्प करता है, L I D A R, confuse मत होना। और इस क्वेश्चन का right answer option number C है, उदासीनीकरण। ठीक है, आज टेस्ट है, class full speed rapid fire होगी ताकि मैक्सिमम क्वेश्चंस हम कर सकें। तो option number three neutralisation reaction इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स। अम्ल और क्षार मिलकर वाटर बना, वाटर देते हैं और लवण देते हैं। ये जो लवण होता है एनएसीएल, जैसे आपका एचसीएल है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, या आपका एनएओएच है एक क्षार, पानी मिला साथ में आपकी सॉल्ट मिली। ठीक है, याद रखना इन रिएक्शंस को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। फ्रेंड्स ये जो रिएक्शन होते हैं इसमें हीट इवॉल्व होती है।
ये बात आपको हमेशा याद रखना है। ये जो रिएक्शंस होते हैं इसमें ऊष्मा प्रोड्यूस होती है, आपकी हीट प्रोड्यूस होती है। अगर आप टेस्ट ट्यूब को पकड़ोगे ना, अगर अम्ल और क्षार किसी चीज में मिलाओगे और टेस्ट ट्यूब को आप टच करोगे तो टेस्ट ट्यूब को टच करने पर टेस्ट ट्यूब गरम गरम होगी। क्यों? क्योंकि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है, आपकी हीट को बाहर निकालता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये क्वेश्चन एग्जामिनर हमसे पेपर में पूछता है, ठीक है। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई कह रहा है मैराथन करा दो आज, आज मैराथन ही है मेरे प्यारे मित्रों। चलो, which among the following solution has pH value more than seven? सात से ज्यादा पीएच वैल्यू दोस्तों किसकी है? एक बफर सोल्यूशन की होती है, क्षारीय सोल्यूशन की होती है, अम्लीय विलयन की होती है, या फिर neutral solution. D triple S B TGT previous year question, मुझे फटाफट से बता दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। चलो और सेशन को जल्दी से शेयर करो। चलिए गाइज, इसका राइट आंसर जो है सभी लोगों ने दे दिया, option number B basic solution है। आ जाओ देखें, पीएच स्केल जो होता है वो मापने में मदद करता है क्या? एक अम्ल और एक क्षार की ताकत को। पीएच स्केल की अगर मैं बात करूं तो जीरो से लेकर चौदह तक इसकी आपकी रीडिंग रीडिंग्स होती हैं। सात जो है वो न्यूट्रल की है, उदासीनीकरण की वैल्यू सात है। आपकी जीरो से सात तक अम्ल की वैल्यूज होती है और सात से चौदह तक आपकी क्षार की वैल्यूज होती है। दोस्तों ये बात आपको याद रखनी है। अगर एग्जामिनर आपसे पूछे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, सबसे ताकतवर अम्ल की वैल्यू कितनी है? जीरो है। सबसे ताकतवर क्षार की वैल्यू कितनी है दोस्तों? चौदह है। ये बात याद में रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो पीएच स्केल हमें अम्ल और क्षार की नॉलेज देता है और ये इतना इजी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, what will be the atomic number of an element X which is placed in group period two group seventeen. मेरे दोस्तों अब आंखें बंद करके पीरियोडिक टेबल को याद करो, ठीक है। समूह सत्रह के ऊपर जाओ और श्रेणी दो, दो पे जाओ, ठीक है, पीरियड टू पे जाओ और ग्रुप सेवनटीन पे जाओ और मुझे बताओ वहां पे कौन सा तत्व प्रेजेंट होता है। अगर आपको पता है कि वहां कौन सा तत्व प्रेजेंट होता है तो उसकी परमाणु संख्या आप लोग इजीली बता सकते हो। जल्दी से मुझे सारे के सारे लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है। कम ऑन, जल्दी से मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर मेरे दोस्तों क्या है। अच्छा एक क्वेश्चन और एग्जामिनर हमसे पेपर में पूछ लेता है कि अगर ब्लड के बारे में बताएं तो ब्लड ना आपका क्षारीय नेचर का होता है, सेवन पॉइंट फोर के आसपास इसका पीएच होता है, तो ब्लड आपका कैसे नेचर का होता है? क्षारीय। सेवन पॉइंट फोर से सेवन पॉइंट एट तक इसका पीएच जो है वो लाई करता है। चलिए गाइस इस क्वेश्चन का right answer option number D है नाइन। आपके अगर मैं ग्रुप समूह सत्रह की बात करूं, ठीक है, और आवृत्ति दो की बात करूं पीरियड टू, तो हमारा फ्लोरीन होता है और फ्लोरीन की परमाणु संख्या नौ है। मैंने आप लोगों को यह भी बता दिया एटॉमिक नंबर का मतलब number of electrons number of protons के बराबर होंगे, इसे हम एटॉमिक नंबर कहेंगे। I hope ये बात सभी लोगों को याद है। <laughs> ठीक है जी, ओके रिपोर्ट, आ जाओ फिर पीरियोडिक टेबल के अंदर इस कहानी को हम लोग फटाफट से चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं। ये है आपकी आवर्त सरणी, ये है समूह सत्रह, ग्रुप सेवनटीन, और ये है पहला पीरियड, ये है दूसरा, ये है सेकंड पीरियड। तो हमारे पास आया फ्लोरीन। फ्लोरीन की परमाणु संख्या नौ है, कहने का मतलब फ्लोरीन में जो पॉजिटिव चार्ज है प्रोटॉन वो भी नौ है और इलेक्ट्रॉन भी नौ है। दोस्तों पीरियोडिक टेबल से और बहुत सारे क्वेश्चन जो एग्जामिनर पेपर में पूछता है वो ये कि हेनरी मोजले किसने पीरियोडिक टेबल बनाया था? हेनरी मोजले ने आपका पीरियोडिक टेबल बनाया था। किस आधार पे बनाया था? यूपी टेट में पूछा गया, यूपी टीजीटी में एटॉमिक नंबर परमाणु संख्या के आधार पर हेनरी मोजले ने आवर्त सरणी आपकी बनाई थी। ये क्वेश्चन एग्जामिनर पेपर में पूछ लेता है। ठीक है, प्रीति साइंस की क्लास किस टाइम होती है <coughs> ये आप बता रहे हो। प्रीति जी जो साइंस की क्लास है आज तो टेस्ट आपका बारह बजे है। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं तो मेरी जो क्लासेस होती हैं वो आपकी होती है सिक्स पी एम पे। टीजीटी पीजीटी चैनल छह बजे क्लासेस होती हैं। तो ritika mam Testbook के नाम से ना मेरा एक टेलीग्राम पे चैनल है, तो ritika mam Testbook से चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको सेशंस के लिंक मिलते रहे। अगर आप जीएस की बात करो जनरल साइंस, तो जनरल साइंस जो है बीएसपी के लिए जो चालीस नंबर की आएगी वो मैं पढ़ाती हूँ रात को दस बजे, लेकिन आज मैं टेस्ट ऑलरेडी ले चुकी हूँ दस ए एम पे, तो वो टेस्ट हो चुका है आपका पहले से, आप जाके देख सकते हो उसको। वैसे दस पी एम पे आपकी क्लास होती है, तो छह बजे और दस बजे आपको रोज मेरे साथ लाइव जुड़ना है। चाहे तैयारी E M R S T G T P G T की कर रहे हो, चाहे आप आने वाले समय में यूपी टीजीटी पीजीटी दो, ठीक है, डी ट्रिपल एस बी दो, कोई टीजीटी पीजीटी के अंदर अगर आप बैठना चाहते हो, कोई एग्जाम देना चाहते हो, तो मेरे साथ आपको लाइव जुड़ना है। मैं प्रॉमिस करती हूँ मेरे दोस्तों, जान लगा दूंगी जितनी लगा सकूं, जितनी मेरे अंदर है, ताकि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ये बताओ। Which of the following is a non metal और can exist in different forms. हमें बताना है कि निम्नलिखित में से एक नॉन मेटल कौन है, अधातु कौन है जो कि अलग अलग फॉर्म के अंदर एग्जिस्ट करता है। <coughs> ठीक है, इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है मेरे दोस्तों आपका कार्बन। ठीक है, तो कार्बन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, सभी लोग ध्यान रखेंगे, इसका राइट आंसर कार्बन है। एलोट्रॉप क्या है कार्बन के? डायमंड एक कार्बन का एलोट्रॉप है, ग्रेफाइट इसका एक अपरूपत है और बल्क मिनिस्टर फुलरीन, ये साठ कार्बन से मिलके बनता है। ग्रेफाइट के ऊपर एक क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है, ग्रेफाइट कंडक्ट कर सकता है अच्छे से, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट इजीली कर सकता है, ये याद रखना। और डायमंड बहुत ही शाइनी है। कोई आपसे पूछ ले डायमंड में कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री। ग्रेफाइट में क्या है मेरे दोस्तों, एस पी टू। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। आपको स्टूडेंट कह रहे हैं कि मैम जल्दी करो, भैया इससे जल्दी क्या कर दूं यार, बस स्टूडेंट्स को आंसर मत समझाऊं, <laughs> एक्सप्लेनेशन मत समझाऊं, बस क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर करवाऊं, आप ये चाहते हो? ऐसा नहीं होता यार, थोड़ा सा तो वक्त लगेगा ना यार, टीचर समझाएगा भी तो। आपको ऐसी क्लास चाहिए क्वेश्चन आंसर, तो उसमें क्या ही गेन होगा बताओ, कैसी बातें करते हो यार। चलो, और अगर किसी को डाउट आएगी तो ऑब्वियसली वो क्लियर करना भी मेरा काम है, तो रुकूंगी मैं। चलिए guys, cell structure of cyanobacteria, मेरे दोस्तों जो साइनोबैक्टीरिया का सेल कोशिका संरचना होती है वो कैसी होती है, ये आपको बताना है, बताओ।
नील मिश्रा डोंट वरी, ठीक है, हम लोग कोशिश करेंगे कि अच्छे से चीजों को क्लियर करें, आप डरो मत, अपनी मेहनत करते चलो, जब सही समय आएगा आप डिजर्व करोगे, आपको वो सीट जरूर मिल जाएगी। डरने से कुछ नहीं होता, मेहनत करने से, करने से होता है। तो सेल स्ट्रक्चर ऑफ साइनोबैक्टीरिया आपका नेकेड डीएनए है जिसमें 70 एस राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो मेरे दोस्तों ये आपका साइनोबैक्टीरिया का सेल स्ट्रक्चर है। अब बेसिकली साइनोबैक्टीरिया आपका प्रोकैरियोटिक सेल होता है। प्रोकैरियोटिक वो कोशिकाएं होती हैं जिनके पास केंद्रक, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होता। यूक्रियोटिक वो होते हैं जैसे हम हैं, H for humans, H E for eukaryotic. हम ह्यूमंस के अंदर जो कोशिकाएं हैं वो यूक्रियोटिक कोशिकाएं हैं। हमारे ह्यूमंस के अंदर जो कोशिकाएं हैं उनके अंदर कोशिका मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। लेकिन मेरे दोस्तों आपके जो साइनोबैक्टीरिया सेल है वो प्रोकैरियोटिक है, इनके अंदर न्यूक्लियस मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं है। न्यूक्लियस का सारा सामान इधर उधर इधर उधर आपका तैरता हुआ रहता है। और ये आपकी पेप्टिड, आपकी जो सेल वॉल होती है मेरे दोस्तों पेप्टिडोग्लाइकिन की बनी होती है, नेक्ड डीएनए होते हैं और 70 एस राइबोसोम्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये बात ध्यान में रखना है। Next question, which reagent is used to form alcohol from aldehyde? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन से रिएजेंट का इस्तेमाल कर कर हम लोग एल्डिहाइड से C double bond O H होता है आपका एल्डिहाइड, यहां से OH अल्कोहल की फॉर्मेशन करते हैं। बताइए। बिल्कुल पीजीटी में लाल लाल बाबू बाबू जी ये क्वेश्चन पक्का आएगा, क्योंकि मैं आपको nine tenth plus one plus two और ग्रेजुएशन टच सब कुछ पढ़ाती हूँ। तो जो भी आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हो ना, आपके लिए सभी में ये क्वेश्चन आएंगे, आप टेंशन मत लो, ठीक है, टेंशन मत लो, बस साथ आने वाले पढ़ने वाले बनो। और मंडे से मैं EMRS को भी फोकस करूंगी क्योंकि उसका पेपर भी आ गया है आपका। तो EMRS plus Bihar शिक्षा भर्ती, जो भी स्टूडेंट्स तैयारी करना चाहते हैं दोनों मेरे साथ जुड़े। अगर कोई कोर्स खरीदना चाहता है तो RITIKA Ritika, मेरे दोस्तों कूपन कोड को इस्तेमाल करके कोर्स खरीद सकता है, जो आपकी वैलिडिटी लंबी वाली चलेगी एग्जाम तक, वो कोर्स भी आप बाय कर सकते हो। तो कोर्स भी इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि उसके अंदर बहुत कुछ डीप के अंदर हम लोग देखते रहते हैं। तो जिसको कोर्स लेना है, मैंने अंदर टीम से बात की है, एक डिस्काउंट के ऊपर स्पेशल डिस्काउंट लगवाया कुछ लिमिटेड ऑफर के लिए, कुछ लिमिटेड टाइम के लिए, जिसमें आपको कोर्स और ज्यादा सस्ता मिल जाएगा मेरा डिस्काउंट लगाने पर। जिसने लेना है वो ले लेना, ठीक है भैया। इस क्वेश्चन का right answer option number B है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो दोस्तों अगर आपको एल्डिहाइड से अल्कोहल बनाना है तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये क्या है आपका कार्बोनाइल ग्रुप, <clears throat> ठीक है, C double bond O H, इसे कार्बोनाइल ग्रुप कहते हैं। अब आर एम जी एम, ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या है? आर मतलब कोई भी अल्काइल ग्रुप, कोई भी एल्केन में से जब एक हाइड्रोजन निकाल दो, जैसे सी एच थ्री है, इसको एल्काइल कहते हैं, मिथाइल ग्रुप, जैसे C two H five ethyl group. ऐसे मेरे दोस्तों ये आपका क्या है, आर ग्रुप, इसके साथ एम जी सी एल जुड़ा होता है, ठीक है।
अब कार्बन है, ऑक्सीजन है, ये इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन विद्युत ऋणात्मक होने के कारण अपने पास खींच के रखता है। तो आपको जो पॉजिटिव ग्रुप है वो जाकर फटाफट से इसके साथ अटैच हो जाता है और नेगेटिव सेंटर इस कार्बन पे अटैक करता है क्योंकि कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है। ये न्यूक्लियोफाइल अटैक है, इसको न्यूक्लियस चाहिए तो ये जाकर इस पे अटैक करता है। फिर वाटर के साथ रिएक्शन होने पर लास्ट में हमें अल्कोहल दोस्तों मिलता है। तो आपको याद रखना है बस इतनी सी बात कि एल्डिहाइड से अगर कभी आपको अल्कोहल बनाना है तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का इस्तेमाल आप लोग करोगे। एनवीएस टीजीटी 2016 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था और आपके टीजीटी पेपर के अंदर भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है जी, ओके रिपोर्ट, चलो आ जाओ। Who coined the term lichen among the following? तो जो आपका लाइकिन टर्म है, लाइकिन शब्द है, वो किसने कॉइन किया? जल्दी से साइंटिस्ट का नाम आपको बताना है, किसने लाइकिन वर्ड को कॉइन दोस्तों किया था, बताओ। <coughs> चलो लाइकिन वर्ड किसने कॉइन किया था आपका, जल्दी से बताएं दें इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू है मेरे दोस्तों आपका थियोफ्रॉस्ट। थियोफ्रॉस्ट जो द्वारा आपका लाइकिन वर्ड आपका आया था। ये लाइकिन होते क्या हैं? ये लाइकिन बेसिकली लिथमस को बनाने में मदद करते हैं। तो ये लाइकिन प्लांट की मदद से हमें लिथमस पेपर मिलता है, तो ये लिथमस को बनाने में मदद करते हैं दोस्तों, याद रखना। साइंटिस्ट का नाम थियोफ्रॉस्ट है, जिन्होंने 370 से 285 बीसी के अंदर इनको मेरे प्यारे दोस्तों आपका बनाया था, मतलब ये टर्म कॉइल की थी क्या आपकी लाइकिन। लाइकिन से हमें लिथमस पेपर मिलता है और लिथमस पेपर के बारे में हम सब जानते हैं, अम्ल और क्षार के बीच में अंतर बताता है। ठीक है, आप लोगों को मैंने कोड बताया था बी बी बी, याद रखना। बी से बेस क्षार, बी से बिटर कड़वा और बी से ब्लू दोस्तों लास्ट में नीला रंग देता है आपका क्षार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो हर बेस लास्ट में ब्लू कलर देता है। आप लाल लिथमस पेपर को बेस में डालो ब्लू कलर आएगा, ब्लू लिथमस पेपर को बेस में डालो तब भी आपका ब्लू ही कलर आएगा। तो लाइकिन मेरे दोस्तों ड्यूल ऑर्गेनिज्म है जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप निभाते हैं, ठीक है, एल्गे के साथ। तो ये क्या करते हैं, उन्हें सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करके देते हैं, एल्गे बदले में उन्हें भोजन बना के देता है। क्लियर है बात? चलिए guys next question, very very important, UPTGT 2019 में पूछा गया था, मेरे को याद भी है कौन सा क्वेश्चन कहाँ आया था। आइडेंटिफाई करो नेम ऑफ द रिएक्शन। आपको रिएक्शन दे दिया सी एच थ्री बी आर, इसमें दो सोडियम डालने के ऊपर आपका बी आर सी एच थ्री बना, ड्राई ईथर में हमने डाला। लास्ट में जो प्रोडक्ट बनता है वो C two H five plus two N A B R बनता है। एग्जामिनर ने पूछा कि इस रिएक्शन का नाम क्या है, ये आपको बताना है, बताओ। चलो राहुल सिंह खुशवा कह रहे हैं कि I love the way you are teaching ma'am, thank you so much Rahul Kushwaha, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको अच्छा लग रहा है पढ़ाने का तरीका। चलो जी।
बिल्कुल सही, एक्सीलेंट, ये मैंने पढ़ाई थी। और ये किसने बताई है? ठीक है, एक मेरे स्टूडेंट है जिनको याद है, शोइबा को याद है कि ये है वुड्स रिएक्शन। वुड्स मतलब लकड़ी दोस्तों, लकड़ी हम इसमें से निकाल देंगे। कहां से निकाली? ये टू एन ए बी आर एक लकड़ी है, इस लकड़ी को हमने निकाल दिया तो ये C H three, C H three से जुड़कर सी टू एच सिक्स बन गया, दो कार्बन है, सी टू, तीन प्लस तीन छह hydrogen plus N A B R बाहर। इस रिएक्शन को वुड्स रिएक्शन कहते हैं क्योंकि इसमें हम एक लकड़ी को बाहर निकाल देते हैं। ये क्वेश्चन, ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनर इस रिएक्शन से क्वेश्चंस पेपर में पूछता रहता है दोस्तों, तो याद रखना है। ट्रांजिशन मेटल कंपाउंड यूजुअली रंगीन होते हैं, कलर्ड होते हैं। ये क्यों कलर्ड होते हैं? ड्यू टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन, ठीक है, इनमें से इलेक्ट्रॉन जो ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर ट्रांजिशन करते रहते हैं, तो इनमें जो रंग है, <coughs> मैं यंग शरबतों का, दोस्तों किसकी वजह से रंग है? फ्रॉम पी ऑर्बिटल से एस ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट कर आपके ट्रांसफर होते हैं, डी ऑर्बिटल से एस ऑर्बिटल, डी ऑर्बिटल से पी ऑर्बिटल या फिर विद इन डी ऑर्बिटल। मुझे जल्दी से बताओ ट्रांजिशन मेटल का कलर क्यों होता है? ट्रांजिशन मेटल कोई ब्लू कलर का है, ठीक है, कोई ट्रांजिशन मेटल ग्रीन कलर का है, कॉपर की बात करूं तो ब्लू है, आयरन की बात करूं तो ग्रीन है, तो हर ट्रांजिशन मेटल एक कलर शो करता है। <clears throat> एक्सीलेंट, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है, विद इन द डी ऑर्बिटल्स, ठीक है। डी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन्स ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, कूदम कादी कूदम कादी करते रहते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ट्रांजिशन मेटल कंपाउंड्स कलर्ड इसलिए होते हैं क्योंकि उनमें डी डी ट्रांजिशन दोस्तों होती है, डी से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर ऊपर के एनर्जी लेवल पे चले जाते हैं। जिस रंग को ये अवशोषित करके ऊपर चढ़ते हैं, जब ये वापस नीचे आते हैं तो इसको कॉम्प्लीमेंट्री कलर बाहर निकालते हैं, जो कि कलर हमें दिखाई देते हैं। जैसे कि अगर मैं कॉपर की बात करूं, सबको पता है कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, हम सब जानते हैं कैसे कलर का, ब्लू। आयरन कैसे कलर का है मेरे दोस्तों, ठीक है, लाल। तो आपका सबका हर एक का एक एक कलर है, ठीक है। हम सबको ये जो कलर है वो F E S O four जैसे है, एक अलग कलर का, आयरन यहाँ ग्रीन कलर का है F E S O four, ठीक है। तो आपका कोबाल्ट यहाँ ऑरेंज से कलर का है, निकल डार्क ग्रीन से कलर का है, कॉपर नीले रंग का है। तो ये कलर यहीं से आते हैं डी डी ट्रांजिशन से। फ्रेंड्स एक क्वेश्चन आपको बताना है जो कि एग्जामिनर पेपर में पूछता है, ध्यान से सुनना और कोशिश करना कि इसे आप याद कर लो। अगर आपसे एग्जामिनर पूछे ना कि कभी हमें ये पता करना है कि किसी चीज में प्रोटीन प्रेजेंट है कि नहीं, तो हम क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे, कॉपर सल्फेट लेंगे, ये नीले रंग का है, ठीक है, ये ब्लू कलर का है। जब भी आप किसी चीज के अंदर कॉपर सल्फेट को डालते हो, जो ब्लू कलर का होता है वो पर्पल कलर में चेंज हो जाता है। बस ये बात आपको याद रखनी है, ये नीले रंग से पर्पल कलर के अंदर बदल जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात, ये क्वेश्चन पेपर में आता है। एग्जामिनर बोले कि अगर आपको पता करना है कि स्टार्च है कि नहीं किसी चीज में <laughs> तो आप क्या लोगे, आयोडीन। आयोडीन कैसे कलर का होता है, ब्राउन कलर का।
जब भी हम आयोडीन को किसी भी ऐसी चीज में डालते हैं जिस चीज में मंड होता है, तो ये कितने कौन से कलर में चेंज करता है, ब्लू ब्लैक कलर में, ये बात याद रखना। और दोस्तों आयोडीन की कमी के कारण जो बीमारी होती है उसे गोइटर कहते हैं, घेंगा उसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। ये क्वेश्चन मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया था और आज टेस्ट है तो हंड्रेड परसेंट पूरी क्लास को राइट आंसर चाहिए। एक इलेक्ट्रिक मोटर है वो क्रिएट करती है कितनी टेंशन, टेंशन फोर्स ही होती है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड न्यूटन। मेरे दोस्तों अब जो रील चल रही है इलेक्ट्रिक मोटर की इतनी टेंशन प्रोड्यूस करने के कारण वो है two metres per second. Power of electric motor क्या होगी ये आपको बताना है। चलो कम ऑन यार, सेशन को फटाफट से शेयर करो। आज स्पेशल क्लास मैं आपके लिए लेके आई हूँ, एक टेस्ट लेके आई हूँ। रोज क्लास का टाइम छह बजे ही रहेगा, ठीक है। आज ऐसा ना होता कि यार आप लोगों को भी सैटरडे को कहीं जाना पड़ता, अगर मुझे कहीं गलती से जाना पड़ता, अभी तक ऐसा सीन नहीं है, बट प्रोबेबिलिटी तीस परसेंट थी, हो सकता है कि फैमिली परिवार वाले कहीं वादा वूदा कर देते हैं ना तो जाना पड़ता है, तो तीस परसेंट चांसेस है। अब मैं शाम को अगर चले जाती दोस्तों पांच छह बजे के आसपास तो आपकी क्लास रह जाती, वो मेरे दिल पे पत्थर हो जाता है कि यार क्लास रहनी नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने आपका टेस्ट ये बारह पीएम पे रखा है, समझ गए। क्लास नहीं मिस करूंगी मैं, जो मर्जी हो जाए आपके लिए, लेकिन आप आने वाले बनोगे। मंडे से हम लोग ईएमआरएस को भी फोकस करेंगे, प्लस बीएसपी को भी फोकस करेंगे, क्योंकि ईएमआरएस का पेपर भी चौबीस को ही है, तो ट्वेंटी फोर्थ को हमारे एग्जाम है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर तक हम लोग आग लगा देंगे दोस्तों। जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू है नाइन किलोवाट दोस्तों। तो आपकी जो पावर होती है वो फोर्स इंटू वेलोसिटी से मल्टीप्लाई करके निकालते हैं। तो फोर्स कितना है फोर फाइव जीरो जीरो, आपका वेग कितना दिया दो, तो आपका पावर कितना आ गया नाइन थाउजेंड किलोवाट, ठीक है। नाइन थाउजेंड आ गया मतलब वॉट में, तो किलोवाट में नाइन किलोवाट इस क्वेश्चन का राइट आंसर। <coughs> क्लियर है सभी को यहाँ तक? Very easy question. Next question, which of the following are metalloids? निम्नलिखित में से कौन से उपधातु हैं? Boron oxygen aluminium, boron mercury iron, boron silicon antimony, aluminium mercury copper. Come on दोस्तों, जल्दी से मुझे बताओ कि निम्नलिखित में से आपके मेटलॉइड्स उपधातु कौन है? <coughs> कौन है उपधातु? नहीं, इस टाइम पे क्लास नहीं रहेगी यार, सबको मैं अनाउंस, मैं बार बार एक ही चीज बोल रही हूँ, क्लास छह बजे ही रहेगी, ठीक है, और दूसरी क्लास दस पीएम पे ही रहेगी। आज सैटरडे था, ठीक है, कोई मजबूरी कोई कारणवश मैंने टाइम जो है मेरे दोस्तों, मुझे गलती से ऐसा ना होता कि कहीं जाना पड़ जाता, मेरी सैटरडे को छुट्टी होती है, ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा होता है कि छुट्टी वाले दिन भी क्लास तो लेनी ही है, क्योंकि आपकी पढ़ाई मेरी छुट्टी से इंपॉर्टेंट है। भगवान ना करे कोई ऐसा चांस बन जाए कि शाम को कहीं जाना पड़े तो मैं छह बजे और दस बजे तक ना वापस आ पाऊं, तो मैं छह और दस बजे की क्लास कैसे लूंगी? जस्ट आपकी क्लास मिस ना हो, क्योंकि आपके पेपर आ गए हैं, इसीलिए क्लास मैंने बारह पीएम पे आपका टेस्ट लिया और ये वाला दस एएम पे लिया। बस टाइम सेम है, आज के लिए चेंज है ताकि छुट्टी ना हो और क्लास मिस ना हो, समझ गए? अब तो क्लियर है।
ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है, बोरोन, सिलिकॉन, एंटीमनी। दोस्तों मेटलॉइड्स क्या होते हैं? उपधातु, जिनमें धातु और अधातु दोनों की प्रॉपर्टीज होती हैं उन्हें उपधातु कहा जाता है। तो बोरोन, सिलिकॉन और एंटीमनी तीनों के तीनों आपके मेटलॉइड्स होते हैं, उपधातु होते हैं। ये रहा बोरोन, ठीक है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, एंटीमनी, टेरिलियम, ठीक है, ये एस्टेनाइट, ये सारे के सारे आपके मेटलॉइड्स हैं जिनमें धातु और अधातु दोनों की प्रॉपर्टीज प्रेजेंट है। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान में रखना। अगला सवाल, सारे क्वेश्चंस टीजीटी के प्रीवियस ईयर पे क्वेश्चन हैं, तो अगला सवाल कहता है कि what happens to an to the atomic size. <clears throat> जैसे हम डाउन द ग्रुप जाते हैं, समूह के अंदर नीचे जाते हैं, तो आपके एटॉमिक साइज, परमाणु आकार का क्या होता है? ट्रिपल हो जाता है, घट जाता है, बढ़ जाता है, या फिर इसके अंदर कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिलता। कम ऑन गाइस, जल्दी से सेशन को शेयर करो यार। आज कम से कम ढाई सौ तीन सौ स्टूडेंट्स लाइव बिठा दो। आज आपका टेस्ट मैं लेके आई हूँ, तो एक वन सेवेंटी थ्री, एक सौ अस्सी के आसपास स्टूडेंट्स अभी भी लाइव हैं, लेकिन आपने लाइक नहीं ठोके हैं। तो जो जो स्टूडेंट्स क्लास देख रहे हैं फटाफट से क्लास में धपाधप लाइक भी करते चलो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है दोस्तों, इंक्रीजेस। जैसे ही हम डाउन द ग्रुप जाते हैं, आप जैसे ही समूह में नीचे जाते हो, तो मैंने आपको बहुत बारी बताया था नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होते हैं, ठीक है। तो आपके ये जो कोश हैं ये बढ़ते जाते हैं जैसे ही हम डाउन द ग्रुप दोस्तों जाते हैं। तो कोश अगर बढ़ेंगे तो एटम का साइज बड़ा हो जाएगा, इसीलिए कहा जाता है नीचे जाते जाते आकार आपका बढ़ता है, इंक्रीज होता है। आई होप ये बात क्लियर है। तो टेस्ट आप लोग दे रहे हो तो मुझे फटाफट से बता दो <clears throat> क्या आप लोगों को मजा आ रहा है क्वेश्चन सॉल्व करके? क्या कॉन्फिडेंस आ रहा है कि हाँ मैम हमें आता है, हम टीजीटी और पीजीटी के पेपरों के क्वेश्चंस निकाल लेते हैं, हम अपना पेपर कर सकते हैं। चलो, ड्यूट्रियम और ट्रिटियम, ठीक है, आपका ट्रिटियम और ड्यूटीरियम मेरे दोस्तों क्या है? आइसोटोप है हाइड्रोजन के, कार्बन के आइसोटोप है, यूरेनियम के आइसोटोप है, या फिर मेरे दोस्तों टाइटेनियम के आइसोटोप है, समा समस्थानिक है। कम ऑन, चलिए इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्तों? ऑप्शन नंबर वन है आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन। अगर मैं ड्यूट्रियम और ट्रिटियम की बात करूं तो आई, आपके हाइड्रोजन के आइसोटोप है। अब समस्थानिक क्या होते हैं और समभारिक क्या होते हैं, इनके बारे में देखते हैं दोस्तों। समभारिक आइसोबार, ठीक है, आइसो का मतलब होता है सेम और बार का मतलब होता है दोस्तों भार। अब किसी का भार किसकी वजह से है? उसके द्रव्यमान की वजह से। मैं बोलूंगी यार ये बहुत भारी है क्योंकि उसका द्रव्यमान ज्यादा है, ये बहुत हल्का है क्योंकि उसका द्रव्यमान कम है। आइसो का मतलब सेम और बार का मतलब भार, और भार होता है दोस्तों द्रव्यमान, मास नंबर की वजह से। तो जिसका द्रव्यमान संख्या सेम, ऊपर द्रव्यमान संख्या लिखी जाती है इसकी चालीस, इसकी चालीस और इसकी चालीस, तो ये आपके आइसोबार्स हैं।
आइसोटोप्स, इनके ना परमाणु संख्या अलग होती है, 18, 19, 20। और आइसोटोप क्या होते हैं दोस्तों, जिनकी एटॉमिक नंबर सेम होता है, इधर वन, इधर वन, इधर वन, परमाणु संख्या तीनों की सेम, लेकिन दोस्तों इनका द्रव्यमान संख्या अलग, तो ये होते हैं आइसोटोप समस्थानिक। और हाइड्रोजन के समस्थानिक हैं ड्यूटीरियम और ट्रिटियम। फ्रेंड्स ये बात आपको याद रखनी है। दो चार इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको और बता दूं अगर किसी को नहीं पता तो। अगर एटॉमिक नंबर के बारे में बात की जाए, परमाणु संख्या, तो परमाणु संख्या का मतलब होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। जितने number of protons positive charge होते हैं परमाणु के अंदर, उतने ही इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं परमाणु के अंदर। <clears throat> तो प्रोटॉन्स का नंबर इलेक्ट्रॉन्स के नंबर के गाइस बराबर रहेगा, इसे परमाणु संख्या कहेंगे। ठीक है, मास नंबर, द्रव्यमान संख्या क्या होती है, number of neutrons plus protons. इसके अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के सम को हम लोग द्रव्यमान संख्या, मास नंबर कहते हैं। चलिए गाइस ये रहा आपका अगला सवाल। निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि साबुन, रेयॉन, पेपर, एक्सप्लोजिव, डाई और पेट्रोलियम के प्रोडक्ट बनाने में मदद करता है? तो और कौन सा है जो ये प्रोडक्ट्स बनाने में मदद करता है? मुकेश कुमार करवा दूंगी, डोंट वरी। जिस जिसको ना मुझसे जो भी पढ़ना है, जो भी करना है, वो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दिया करे कि मैम मुझे ये चीज पढ़नी है, ठीक है, ये ये चीज करवा दो कवर, या ये चीज करवा दो। जो जो आप वीडियो के नीचे कमेंट में लिख के बताओगे वो सारी चीजें मैं आपको करवा दूंगी, प्रॉमिस। सेशंस के अंदर लेके आऊंगी, बट आप सेशन के अंदर लिखते हो मेरे दिमाग से निकल जाता है, क्योंकि मेरी बहुत सारी क्लासेस होती है एक दिन में यार। तो आप वीडियो के नीचे कमेंट में लिखोगे तो मुझे याद रहेगा, अब याद रहेगा तभी तो सेशन में आप आएगा। ठीक है जी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू है NaOH। गाइस जो NaOH है वो होता है आपका, ठीक है, ये NaOH जो है ये मदद करता है क्या करने में, ये रेयॉन बनाने में, डाई बना डाइज बनाने में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट बनाने में, साबुन बनाने में। रेयॉन को आर्टिफिशियल सिल्क भी कहा जाता है क्योंकि ये रेशम जैसी होती है, ये बात ध्यान रखना। ये पहला सेमी सिंथेटिक फाइबर है रेयॉन। सेमी सिंथेटिक मतलब हमने सेमी सिंथेटिक क्यों कहा, ये मानव निर्मित तो है लेकिन संश्लेषित, अर्ध संश्लेषित क्यों है, क्योंकि पेड़ों से जो सेल्यूलोज होता है ना उसकी मदद से दोस्तों इसको बनाया जाता है, इसका ये रीजन है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका NaOH, इसकी मदद से पेट्रोलियम, रेयॉन, डाइज ये सारी चीजें बनाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि which type of epithelial tissue is present in respiratory tract. जो ह्यूमंस का रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है उसमें कौन सा एपिथेलियल टिश्यू पाया जाता है? ये रहे चार ऑप्शंस, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर। राहुल सिंह, टेलीग्राम जो है वो है रितिका मैम टेक्स्ट बुक के नाम से, ठीक है, रितिका मैम टेक्स्ट बुक के नाम से टेलीग्राम है, इसे ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको सेशंस के लिंक मिल जाए। कौन सा टाइप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू है जो कि respiratory tract of human beings में प्रेजेंट है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कॉलुमनर मेरे दोस्तों, कॉलुमनर। तो आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर कॉलुमनर एपिथेलियम प्रेजेंट है, ये भी याद रखना गाइस, वेरी इंपॉर्टेंट।
ठीक है, चलिए इसे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Important question, photosynthetic pigment chloroplast के अंदर जो एम्बेडेड होता है, ठीक है, किसके अंदर एम्बेडेड होता है बताओ। चलो शाबाश गाइस, आज सौ क्वेश्चन करके जाने हैं, स्पीड थोड़ी तेज खींच लो। मैंने आपको पहले ही बोला था आज होगा टेस्ट और हंड्रेड प्लस क्वेश्चन मैं बना के लाई हूं, अब आपसे हो ना हो अलग बात है, तो जल्दी जल्दी करो आंसर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन है थैलाकॉइड्स। तो मेरे दोस्तों फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्लोरोप्लास्ट किस चीज में एम्बेडेड होता है? थैलाकॉइड की मेम्ब्रेन में एम्बेडेड होते हैं। तो ये आपका थैलाकॉइड है, इसकी जो मेम्ब्रेन है इसके अंदर आपके क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। इन क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट है और ये क्लोरोफिल प्रकाश संश्लेषण करने में हमारी मदद करती है। तो थैलाकॉइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। थैलाकॉइड के अंदर क्लोरोप्लास्ट है और क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल है जो कि आपकी फोटोसिंथेसिस करेगी। तो सारे लोगों को जिनको नहीं आता था फटाफट से चैट में थैलाकॉइड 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 लिख दो ताकि आपको ये थैलाकॉइड याद रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि which enzyme is responsible for breakdown of fats into fatty acids and glycerol. आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा एंजाइम है जो कि मेरे दोस्तों आपके वसा को, ठीक है, फैटी एसिड्स को, वसा अम्ल को किसमें, ग्लिसरॉल में तोड़ने में मदद करता है। <clears throat> कम ऑन, चलिए गाइज इसका राइट आंसर बताओ। कम ऑन फ्रेंड्स, फटाफट जल्दी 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 इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी लोग बताएंगे और इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लाइपेज। दोस्तों तो याद रखना वो एंजाइम जो रिस्पॉन्सिबल होता है आपके वसा को, फैट्स को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ने के लिए, वो है आपका लाइपेज। तो अमलेस का काम क्या है? ऑप्शन के अंदर जो भी दिए थे सब रिवाइज करते हैं। अमलेस आपका सलाइवा जो हमारी लार होती है, थूक, इसके अंदर प्रेजेंट होता है। ये क्या करता है, जब भी हम भोजन खाते हैं दोस्तों तो पाचन हमारे मुंह के अंदर स्टार्ट होता है, डाइजेशन। जब भी हम भोजन खाते हैं तो फूड की जितनी भी कॉम्प्लेक्स शुगर है वो सिंपलर फॉर्म में टूटना स्टार्ट हो जाती है। माल्टेस का काम क्या होता है, ठीक है, ये शुगर को माल्टोस, मतलब शुगर माल्टोस को ग्लूकोज के अंदर चेंज करता है। ग्लूकोज सिंपलर फॉर्म है शुगर की, ठीक है, और ये हमें ऊर्जा देती है। ट्रिप्सिन की बात करें तो ट्रिप्सिन ब्रेक डाउन करता है, प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है किसमें, अमाइनो एसिड्स में। कहां पर, छोटी आंत में। एग्जामिनर छोटी आंत की लंबाई भी पूछ लेता है, तो याद रखना 7.5 मीटर छोटी आंत की लंबाई है, 1.5 मीटर बड़े आंत की लंबाई है। Large intestine and small intestine की ये आपकी लेंथ्स होती है, याद में रखनी है सभी लोगों को, <clears throat> ठीक है। डन है यार, चैट में ना।
लिख लिख कर याद करते रहो। अगला सवाल यूपीटीजीटी 2019, मेरे पे ना भरोसा हो, जो जो पेपर का नाम लूं पेपर खोल के देख लेना, मिल जाएंगे आपको क्वेश्चन। क्वेश्चन कहता है charge of an electron is, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज है, 1.6 इंटू टेन की पावर 24, ठीक है, 1.8 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन या फिर 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस सेवनटीन कूलम। मुझे जल्दी से बताओ कि एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज प्रेजेंट होता है। यार बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन भी आपके पेपर में आता है, बताओ। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, 1.6 इंटू टेन की power minus nineteen coulomb. Option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर है फ्रेंड्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको ध्यान में रखना है। ठीक है जी, क्लियर होगी बात? ठीक है, तो अब अगर मैं आपसे कुछ कहानी डिस्कस करूं तो कहानी सुनो। एक एटम के जो न्यूक्लियस होता है केंद्रक, इसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं दोस्तों। न्यूट्रॉन पर कोई भी चार्ज नहीं होता और प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन्स जो है वो आर पार चक्कर लगाते हैं, गोल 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 घूमते हैं। जितने प्रोटॉन्स हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन्स हैं, याद रखना। और इसे ही हम लोग परमाणु संख्या, एटॉमिक नंबर कहते हैं। 101% वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का सम मिलकर द्रव्यमान संख्या बनाती है मास नंबर, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। तो ऐसे सिंबल को लिखा जाता है, नीचे लिखा जाता है परमाणु संख्या को जिसको हम लोग एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, और ए से लिखा जाता है द्रव्यमान संख्या को जिसको हम लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर? एग्जामिनर आपसे पूछे इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कौन से साइंटिस्ट ने की थी, जो कि एक बार पेपर में पूछा भी गया है, वो है जे जे थॉम्सन ने। ठीक है, एग्जामिनर पूछे प्रोटॉन की डिस्कवरी दोस्तों गोल्डस्टीन ने की थी, और प्रोटॉन एक एटम के केंद्रक के अंदर प्रेजेंट होता है, ये रदरफोर्ड ने बताया था अपने अल्फा रे स्कैटरिंग के एक्सपीरियंस एग्जाम एक्सपेरिमेंट से। और न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी जेम्स चैडविक द्वारा की गई थी, ये बातें अपने को रखनी है याद। ठीक है, प्रियम तिवारी, यार आप लोगों को जो भी मुझसे चाहिए वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के दो यार, मैं कभी मना नहीं करती हूँ, लेकिन कमेंट में लिखोगे ना मुझे याद रहेगा यार कि आपको क्या पढ़ाना है। ठीक है, ऐसे मैं भूल जाऊंगी, आप समझो मेरी बात। और साथ में क्लास कैसी लगी वो भी जरूर बताया करो। कमेंट जो जो अच्छे कमेंट करते हैं स्टूडेंट, सभी का हाथ जोड़ के बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। चलो, which of the following produces reproduces using fission. तो आपका जो फिजन है, ठीक है, खंडन की विधि है, उससे कौन प्रजनन करता है ये आपको बताना है, बताओ। तो 200 स्टूडेंट्स लाइव हो गए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज उम्मीद है मुझे कि आप 300 प्लस स्टूडेंट्स को लाइव मेरे साथ जोड़ के ही रहोगे, तो जोड़ो एक बारी सेशन को कर दो शेयर, इतनी एफर्ट्स के लिए इतना तो बनता है। ठीक है, चलिए, which of the following reproduce using fission. <coughs> सबने आंसर दे दिया, ऑप्शन नंबर सब हाइड्रा कह रहे थे यार, अमीबा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कुछ लोगों ने अमीबा कहा, कुछ ने हाइड्रा कहा, तो सभी लोग याद रखेंगे अमीबा। विखंडन क्या होता है, एक जो बॉडी पार्ट होता है ना दोस्तों, वो ही टूटता है दो पार्ट्स में।
फर्दर वही आपके और दो दो पार्ट्स में टूटता जाता है, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, विखंडन। तो जो अमीबा होता है ये आपकी विखंडन की विधि से टूटता है। अमीबा से और भी बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जामिनर पेपर में पूछता है। ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन देखते हो ना आप अमीबा की, ये ये उंगलियों जैसी प्रोजेक्शन, इसे सूडोपोडिया कहा जाता है, ये याद रखना। इसे क्या कहा जाता है, सूडोपोडिया। ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, ये इसकी मूवमेंट में एक जगह से दूसरी जगह जाने में और फूड के कैप्चर होने में, भोजन को कैप्चर करने में आपकी मदद करती है सूडोपोडिया। वेरी इंपॉर्टेंट, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। Next question, which is not true for glycolysis. दोस्तों ग्लाइकोलिसिस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? <clears throat> कम ऑन, ग्लाइकोलिसिस के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ये सिर्फ और सिर्फ अवायु एरोबिक ऑर्गेनिज्म में होती है, वायु श्वसन में, ये सारे के सारे ऑर्गेनिज्म में हो जाती है। ये मेरे दोस्तों साइटोप्लाज्म में होती है और ग्लूकोज जो है वो इसके अंदर ऑक्सीडाइज होता है, मतलब ग्लूकोज का ऑक्सीकरण इसके अंदर होता है। तो बता दो, नॉट ट्रू पूछा है, गलत कथन। पूनम कुमारी कह रही है कि मैम मैं डिसलाइक करूंगी क्योंकि आप मेरे कमेंट का जवाब नहीं देती हूँ। पूनम दोबारा लिख दो कमेंट यार, मैं देख देख नहीं पाती हूँ यार। देखो यार नाराज मत करो, आपको डिसलाइक करना है जिसको कर दो, कोई चक्कर नहीं यार, ठीक है। मेरा काम लाइक डिसलाइक से फर्क नहीं है, मेरा काम सिर्फ पढ़ाना है, जो पढ़ना चाहता है वो पढ़ो। रही बात कमेंट की, कभी कभी यार मुझे पढ़ाना भी है, यहाँ पे फोकस पढ़ाने में करना है। आपने चैट करी, 200-300 बच्चे लाइव जुड़ते सेशन में, फटाफट से चैट ऊपर ऊपर हो जाती है, जब तक नजर जाती है तब तक आपका मैसेज पता नहीं कहाँ चला जाता है। अब मैं कहाँ से उसको दोबारा दोबारा पीछे करके देखूं, समझो यार मजबूरी, मेरी जगह आके खड़े हो जाओ, लगेगा पता। <clears throat> इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन है, occurs only in aerobic organism. ये गलत बात है दोस्तों। सबसे पहले ग्लाइकोलिसिस होता क्या है इसके बारे में बात करते हैं। फ्रेंड्स आपका जो ग्लूकोज है ना, जैसे जो हम भोजन खाते हैं उससे हमें क्या मिलता है, ग्लूकोज, ठीक है। अब ग्लूकोज जो भी हमें मिलता है, ये ग्लूकोज का काम क्या होता है, हमारी कोशिकाओं के अंदर टूटना और टूटकर पायरुवेट का बनना। पायरुवेट बनता है और एटीपी की फॉर्म में ऊर्जा रिलीज होती है, इस प्रोसेस को ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि जो भी वायु श्वसन है उन्हीं के अंदर ग्लाइकोलिसिस होगा, नहीं यार, अवायु श्वसन के अंदर भी, मतलब ऑक्सीजन के एब्सेंस के अंदर भी आपका ग्लाइकोलिसिस टेक्स प्लेस करता है। पायरुवेट एंटर करता है क्रेब्स साइकिल में और फर्दर ब्रेक डाउन करता है। ये वायुए और अवायुए दोनों श्वसन के अंदर टेक प्लेस करती है ग्लाइकोलिसिस, ठीक है। हम जैसे ही भोजन खाते हैं, भोजन कोशिकाओं में गया, आपने सांस ली, सांस लेने में जो मैं अपना प्रोसेस बता रही हूँ, हमारा हमारे में क्या होता है, ऑक्सीजन रक्त के साथ मिलकर डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में जाती है, भोजन टूटता है और आपकी एनर्जी मिलती है। लेकिन जो अवायु श्वसन करते हैं, आपके ऑक्सीजन की एब्सेंस के अंदर, जैसे कि खमीर है, उनके अंदर भी ग्लाइकोलिसिस होता है, उन्हें भी तो एनर्जी चाहिए ना ग्रो करने के लिए अपनी बॉडी के लिए। तो ग्लूकोज का टूटना पायरुविक एसिड के अंदर और ऊर्जा का रिलीज होना ग्लाइकोलिसिस है। और ग्लाइकोलिसिस दोस्तों वायु और अवायु दोनों श्वसन में होता है, तो ये कथन गलत था, मतलब हमारा राइट आंसर था क्योंकि नॉट ट्रू एग्जामिनर ने हमसे पेपर में पूछा था।
ठीक है, चलेगा इस नेक्स्ट क्वेश्चन। ग्रेफाइट एक सॉफ्ट ल्यूब्रिकेंट है जो कि एक्सट्रीमली डिफिकल्ट होता है मेल्ट करने में। रीजन बताओ कि ग्रेफाइट का इतना अलग सा बिहेवियर क्यों है। वंदना किशोर करा दूंगी, आपने एक रिक्वेस्ट कर दी, मैं करा दूंगी सॉल्व, डोंट वरी। ग्रेफाइट एक सॉफ्ट सॉलिड ल्यूब्रिकेंट है जो एक्सट्रीमली डिफिकल्ट होता है मेल्ट, मेल्ट करने में। इसका रीजन क्या है मेरे दोस्तों, ये आपको बताना है। चलो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कार्बन एटम जो है वो अरेंज होते हैं प्लेट की फॉर्म में, ठीक है, प्लेट्स की फॉर्म में अरेंज होते हैं ग्रेफाइट के अंदर कार्बन एटम। और दोस्तों ग्रेफाइट के अंदर ना आपके फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, पाई इलेक्ट्रॉन्स। ये पाई इलेक्ट्रॉन्स जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं ये अच्छे से मूव कर सकते हैं, इसी वजह से करंट जो है, करंट का सुचालक होता है आपका ग्रेफाइट। मतलब ग्रेफाइट के अंदर करंट का फ्लो इजीली हो सकता है, जो कि जो बाकी एलोट्रोप है कार्बन के उपरूपत है उनमें नहीं हो सकता, जैसे डायमंड में नहीं हो सकता, लेकिन ग्रेफाइट के अंदर हो सकता है। उसका रीजन क्या है कि इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने में हेल्प करता है। ठीक है, एक लेयर दूसरा लेयर ऐसे करके लेयरिंग फॉर्म में आपका ग्रेफाइट प्रेजेंट होता है। पेंसिल की निब में आपका ग्रेफाइट प्रेजेंट होता है। <coughs> इसको ड्राई ल्यूब्रिकेंट की तरह भी यूज करते हैं। सपोज करो किसी मशीन के अंदर हमें ल्यूब्रिकेंट चाहिए तो आप ग्रेफाइट को रगड़ दो, तो ये ड्राई ल्यूब्रिकेंट की तरह भी आपका काम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से friends, UPTGT 2019, according to Dalton atoms of a given element are. Dalton के अकॉर्डिंग जो एटम होते हैं गिवन एलिमेंट के वो कैसे होते हैं? रजिया खान कह रही है कि hello ma'am, I am big fan of you, your teaching, big fan of your teaching, love you so much ma'am. Razia ji I love you too. ठीक है, कम ऑन गाइस जल्दी से बता दें इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। अरे जॉन डाल्टन, एग्जामिनर पूछेगा कि एटॉमिक थ्योरी परमाणु सिद्धांत किसने दिया? जॉन डाल्टन ने दिया। जॉन डाल्टन ने कहा कि एक तत्व के अंदर जितने भी परमाणु होंगे उनका द्रव्यमान, उनका आकार और उनकी आकृति सेम होगी, टिच बटा टिच। यह है जॉन डाल्टन की थ्योरी। और जॉन डाल्टन को ऐसा कहा जाता है कि एटॉमिक थ्योरी किसने दी है? आपकी जॉन डाल्टन ने। मेरे दोस्तों जॉन डाल्टन कहते थे कि सबसे छोटा जो एक तत्व है ना उसके अंदर एटम होते हैं, लेकिन ये बात वैसे सब मानते रहते थे। लेकिन जब जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की और ये कहा कि यार एटम के अंदर भी कुछ प्रेजेंट होता है, सबसे छोटा एटम नहीं है, उसके बाद ये एटॉमिक थ्योरी फेल हो गई। लेकिन फिर भी जॉन डाल्टन का नाम बहुत ऊंचा है क्योंकि इन्होंने ऐसी बहुत सारी बातें बताई थी जो कि कुछ हद तक सही थी। क्लियर है, ये याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट <laughs> सबसे इजीली किसमें हो सकता है, सोडियम के अंदर, लिथियम के अंदर, मैग्नीशियम के अंदर या फिर सीजियम के अंदर। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट सबसे अच्छी तरह किसमें हो सकता है, D triple S B TGT previous year. तो दोस्तों हर एक टीजीटी पेपर के क्वेश्चंस रगड़ देंगे हम, हर एक पेपर कर देना, टेंशन नहीं लेनी अपन ने। जहां पे टीजीटी पीजीटी लिखा है सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाएंगे पेपर से पहले, कि पेपर में बैठे तो एग्जामिनर को बोलेंगे हाँ जी पूछो आप क्या पूछना चाहते हो, हम अपनी तैयारी फर्स्ट क्लास खींच कर आए हैं। समझ गए? तो भेदभाव कभी मत करो, आपको जो पेपर मिले सभी सॉल्व कर दो, क्योंकि साइंस सेम ही तो रहती है, बदल थोड़ी जाएगी किसी के लिए। चले आ, याशिम बेगम, अगर आपको पढ़ना है तो सेशन में रुको, तहे दिल से पढ़ो, डिस्टर्ब मत करो, ठीक है। ऐसी उल्टी पुल्टी बातें मत लिखो कि मेरी निकाह फिक्स हो गया है इससे, लेकिन मैं प्यार करती हूँ इससे। यार ये प्यार मोहब्बत की क्लास नहीं है दोस्तों, हम प्यार बाद में कर लेंगे, अभी पढ़ लेते हैं। प्यार का क्या है, वो बाद में हो जाएगा, निकाह भी होते रहेंगे, शादियां भी होती रहेंगी, कोई चक्कर नहीं है। फिलहाल पढ़ने पे फोकस करो। कोई भी स्टूडेंट किसी भी फालतू चैट नहीं करेगा चैट के अंदर, याद रखना, उल्टी बात कोई नहीं करेगा और चैट से डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा। मुझे क्वेश्चन का आंसर चाहिए क्योंकि मुझे आपकी सिलेक्शन चाहिए। फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है, सीजियम। तो दोस्तों फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट सबसे इजीली आपका सीजियम के अंदर होता है। कैसे? जैसे ही हम नीचे, सबसे पहले तो बात करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है क्या। <laughs> आपका मेटल है धातु, जब आप धातु के ऊपर लाइट मारते हो ना, तो लाइट जो है उसके अंदर पैकेट ऑफ एनर्जी है जिसको फोटोन कहते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आपको कल भी कराया था। जैसे ही आप लाइट मारते हो तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं ना, ये मेटल के सरफेस से बाहर निकल जाते हैं, इजेक्ट हो जाते हैं। इसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहा जाता है, ठीक है। प्रकाश विद्युतीय प्रभाव इसे कहा जाता है। अब इलेक्ट्रॉन इजीली कब निकलेंगे? सिंपल सी बात, जैसे ही हम नीचे जाएंगे दोस्तों हमारा साइज जो है वो बढ़ता जाएगा, है ना। साइज बढ़ने के कारण आपकी आयनीकरण ऊर्जा घटती जाएगी। मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया था आयनीकरण ऊर्जा, जिसके अंदर हमारा जो एटम होता है उसके आउटर मोस्ट शेल में, ठीक है, हमारा जो परमाणु होता है उसके आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन है उसको मुझे भगा के लेके जाना है। रात को आऊंगा मैं तुझे ले जाऊंगा, मैंने गाना भी आपको बताया था। तो कितनी ऊर्जा मेरी लगेगी इस इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने में, इसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहा जाता है। I hope ये सबको पता है, ठीक है। तो मेरी जितनी एनर्जी एनर्जी लगी इस इलेक्ट्रॉन को लेके जाने में, इसको आप लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मेरे दोस्तों कहते हो। सिंपल, जिसमें इजी है ले जाना, जिसमें ऊर्जा मेरी कम लग रही है उसमें आसानी से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, आपकी आयनाइजेशन एनर्जी, आयनीकरण ऊर्जा, कितनी मेरी ऊर्जा लग रही है इस इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने में। जितना साइज बड़ा, जितना घर बड़ा, जैसे कि सीजियम का घर सबसे बड़ा है, साइज सबसे बड़ा है, इसके इलेक्ट्रॉन को रिमूव करके लेके जाने में, इसके बच्चे को लेके जाने में रात को ईजी रहेगा, क्योंकि सीजियम तो घोड़े बेच के सो रहा है, इसको पता ही नहीं है घर इतना बड़ा है कि कौन जा रहा है कौन आ रहा है, ठीक है। तो एनर्जी कम लगेगी। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में भी जैसे हम लाइट मारते हैं किसी सतह पर तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते हैं, तो सबसे इजी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने उसके हैं जिसका साइज बड़ा है, क्योंकि जिसका साइज बड़ा है उसकी आयनीकरण ऊर्जा बहुत कम है, मतलब मुझे कम एनर्जी देनी पड़ेगी और इलेक्ट्रॉन सतह से बाहर निकल जाएगा। क्लियर? <clears throat> वंदना जी चिड़िया चुग गई खेत, ठीक है, बताओ। आप पूछ रहे हो, आप, आप पूछ रहे हो क्या है बीपीएससी वाले क्लास ले सकते हैं? यार थंबनेल के ऊपर लिखा है ना बीपीएससी, हंड्रेड परसेंट ले सकते हैं। बीपीएससी वाली क्लास चल रही है, पंद्रह क्लास बीपीएससी पास, ये बीपीएससी के लिए लगवाई थी मैंने, ठीक है। लेकिन आप किसी भी टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हो, सभी स्टूडेंट से क्लास ले सकते हैं। मंडे से हम लोग ईएमआरएस पे भी फोकस करके ईएमआरएस के पेपर को भी उड़ाएंगे दोस्तों, बीपीएससी को भी उड़ाएंगे मिलकर। हर एक आप किसी कहीं पर भी आपको दुनिया में जहां टीजीटी पीजीटी पे अप्लाई करना है ना, आप मेरे साथ जुड़ो, मेरी क्लास देखो, सब पेपरों के लिए हेल्प करेगी, क्योंकि मैं सारे पेपरों के क्वेश्चन इसमें करवाती हूँ बिना भेदभाव के। खत्म बात। चलो जी next question, protein and lipids which are essentially building, जो बिल्ड करते हैं सेल मेम्ब्रेन को, मैन्युफैक्चर किसके द्वारा किए जाते हैं? प्रोटीन और लिपिड को किसके द्वारा मैन्युफैक्चर दोस्तों किया जाता है, ये आपको बताना है। और चैट के अंदर मुझे चाहिए कि सारे के सारे लोग क्वेश्चन का राइट आंसर दें। चलो चैट के अंदर सारे के सारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर देंगे। चलो जी फटाफट बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है दोस्तों, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। तो अब ये आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वो है जिसके मुंह के ऊपर पिंपल्स हैं, और ये जो पिंपल है इसे राइबोसोम्स कहते हैं। ये राइबोसोम्स का काम ही क्या होता है, प्रोटीन की सिंथेसिस करना। तो ये राइबोसोम आपके प्रोटीन को सिंथेसिस करते हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक स्मूथ है, एक रफ है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वो है जिसके मुंह के ऊपर आपके पिंपल्स हैं, ठीक है। ये <coughs> प्रोटीन की सिंथेसिस में आपकी मदद करता है, ये बात आपको याद रखना। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रोटीन नहीं बनाता, ये वसा की सिंथेसिस में मदद करता है, ये स्मूथ है, हम्म, ये फैट्स बनाएगा, प्रोटीन आपका रफ बनाएगा। क्लियर है, डन। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर हम एक आयरन की कील को डिप कर देते हैं कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में तो उसका रंग पहले क्या था और बाद में क्या हो जाएगा, ये आपको बताना है, बताओ। चलिए ठीक है, पूजा कुमारी ने बोला कि मैम ईएमआरएस टीजीटी के लिए क्लास भी दीजिए। पूजा जी वैसे तो ये क्लासेस आपकी हेल्प करेंगी। मंडे से ठीक छह बजे पूरी जोश उम्मीद के साथ बीपीएससी और ईएमआरएस दोनों की तैयारी करेंगे, जिसमें भौत विज्ञान, रसायन विज्ञान और आपकी मेरे दोस्तों भौत विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान तीनों के क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस करेंगे और आपका वो पेपर भी क्वालिफाई मैं कराऊंगी, मेरा प्रॉमिस है आपसे। बस लाइव जुड़ना है, कितने बजे? छह बजे, सिक्स पी एम ही मेरा टाइम है यार, आज तो टेस्ट है इसलिए मैं जल्दी आ गई। चलो मेरे दोस्तों एक आयरन नेल को डिप किया जाता है, ठीक है। तो आयरन नेल को जब हम डिप करते हैं किसमें, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में, तो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन का कलर होता है ब्लू। आज ब्लू है पानी, ठीक है, कॉपर सल्फेट का कलर ब्लू है। तो जैसे ही आप आयरन को डालते हो, आपको ये पता है ना, केदारनाथ भाई, यहाँ लिखती हूँ, केदारनाथ भाई का माली आलू जरा पीके नीके से पकाता है, क्यों है ऐसे आलू पकाता? तो कॉपर नीचे है और आप लोगों का आयरन जो है वो ऊपर है। कहने का मतलब आयरन रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है। जब आयरन रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है तो मतलब मस्त रिएक्शन कर सकता है, मस्त रिएक्शन कर सकता है तो सॉल्यूशन से कॉपर को हटा सकता है। तो जैसी मैंने ये कील डाली तो इसने क्या किया, आयरन ने, ठीक है, जैसी लोहे की कील डाली इसने कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में से ना कॉपर को हटाकर सल्फेट से खुद दोस्ती कर ली, FeSO4 बन गया। तो FeSO4 बनने के कारण ये आपका ग्रीन कलर का हो गया, क्योंकि सोल्यूशन में आयरन ही आयरन हो गया और कॉपर फटाफट साइड होता गया <clears throat> और कॉपर इस कील के ऊपर चढ़ता गया, इसलिए कील आपकी ब्राउनिश सी कलर की हो गई और आपका जो सॉल्यूशन है वो ग्रीन कलर का हो गया। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। तो 250 बच्चे लगभग लाइव होने वाले हैं, ठीक है, तो जल्दी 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 सेशन को लाइक भी ठोक दो और शेयर भी कर दो। थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस को रिवर्सिबल कब कहा जाता है? ऊष्म गतिका में आपके प्र, आपके प्रक्रम में ऊष्मगमीय मेरे दोस्तों किसे कहा जाता है? मतलब बेसिकली रिवर्सिबल रिएक्शन क्या होता है यार, ये बताओ कौन सा रिएक्शन रिवर्सिबल है। <clears throat> चलिए फ्रेंड्स, मैं पता है गाने गा के साथ साथ में क्यों पढ़ाती हूँ, क्योंकि आप लोगों को ना गाने याद रहते हैं, ठीक है। जैसे कि अब आयनीकरण ऊर्जा मैंने पढ़ाया था, रात को आऊंगा मैं तुझे ले जाऊंगा मैं, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉन को लेके जाया जाता है। तो गानों, गानों से कनेक्ट करके हम चीजों को लंबे समय तक याद रख पाते हैं, बात ये होती है और मजा भी आता है, आप लोगों को नींद भी नहीं आती। मैं अगर सिर्फ पढ़ाऊंगी ना, ठीक है, ये कुछ स्टूडेंट्स के लिए मैसेज है मेरा, अगर मैं सिर्फ पढ़ाऊंगी ना तो आप थक जाओगे, बोर हो जाओगे और एक घंटे की क्लास आपका मन नहीं करेगा। मेरी क्लास में पता ही नहीं चलता कि एक घंटा कब हो जाता है, क्योंकि फन भी होता है, पढ़ना, फन, एंजॉय सब साथ होना चाहिए और याद तो हो ही ना है। इस क्वेश्चन का right answer guys option number C है, सराउंडिंग, ठीक है, ऑलवेज इक्विलिब्रियम में होती है सिस्टम के, समझो मेरी बात। सबसे पहले थर्मोडायनेमिक्स है क्या, आपकी ऊष्मा के फ्लो को थर्मोडायनेमिक्स कहते हैं। अगर हीट हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ मिलती है, जाती है, मूव करती है, तो उसको हम लोग थर्मोडायनेमिक्स कहते हैं। Rate of flow of heat, ऊष्मा का फ्लो क्या कहलाता है, थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है। दोस्तों दो बातें हैं, एक होता है सिस्टम और एक होता है सराउंडिंग। सिस्टम मतलब जिस पे काम हो रहा है, मान लो कि एक चाय का कप है, मैंने चाय का कप टेबल पे रखा, मान लो ये पानी का ग्लास है, ये च-, ये आपका गर्म है, गर्म पानी इसमें, ये मैंने टेबल पे रखा, तो इसके ऊपर काम हो रहा है, ऊष्मा इससे अंदर बाहर हो रही है, तो इसको कहेंगे सिस्टम, ठीक है। इसके आर पार जो भी चीजें हैं, चाहे मैं, चाहे आप, चाहे पूरा ब्रह्मांड, ये सारी की सारी चीजें होती हैं इसकी सराउंडिंग्स। तो हीट एक्सचेंज सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में होती है। रिवर्सिबल तब होता है जब इक्विलिब्रियम हो। जैसे मान लो ये लड़की सुसाइड करने जा रही है, ठीक है, ये किसी से प्यार करती है, इसको इसका प्यार नहीं मिला, कहती मैं मर जाती हूँ, ठा नीचे, ये इरिवर्सिबल रिएक्शन है, आप इसको वापस ऊपर थोड़ी ला सकते हो, ये तो कूद गई। ये रिवर्सिबल रिएक्शन है जिसमें रस्सी बांध के जा रहा है, आप जब चाहो इसको वापस ऊपर ला सकते हो। तो रिवर्सिबल रिएक्शन वो होते हैं जो इक्विलिब्रियम में होते हैं। कहने का मतलब प्रोडक्ट बहुत ही ज्यादा स्लोली रिएक्टेंट, अभिकारक प्रोडक्ट में चेंज होता है। हमारा जब मन करे हम प्रोडक्ट से वापस रिएक्टेंट को भी बना सकते हैं, तो उन रिएक्शंस को रिवर्सिबल कहा जाता है, जो कि दोबारा वापस पुरानी स्थिति के अंदर लाए जा सके।
ठीक है, लकी सिक्स टू एट में इट विल हेल्प यार, six to eight nine tenth की तो क्लास है। चलो मेरे दोस्तों, एक जब बस स्टार्ट होती है सडनली तो पैसेंजर जो है वो पीछे को मूव करते हैं, किसका एग्जांपल है जल्दी से मुझे बताना है। आज हमने बहुत सारे क्वेश्चंस, ठीक है, करे। तो आती कह रही कि मैम आपकी क्लास में तो टाइम का पता ही नहीं चलता। <clears throat> ये सेशन इतना वंदना जी मैं यहाँ पढ़ाती हूँ, ठीक है, Testbook SuperCoaching में। जो भी मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको इन्फॉर्म कर दो रितिका मैम कहाँ मिलेगी Testbook पे अब, ठीक है, प्लीज यार, जिन उनको पता नहीं है, वंदना भी आज ही आई है, वो मेरे को कहीं और ढूंढ रही थी तो खो गए हम कहाँ, तो आप मुझे यहाँ पे और स्टूडेंट्स को भी इन्फॉर्म जरूर कर देना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Newton first law of motion. दोस्तों जब कभी भी हम बस के अंदर खड़े होते हैं, कहीं पे भी खड़े होते हैं, तो हम पीछे को मूव करते हैं, ठीक है, पीछे को जब बस स्टार्ट होती है। इसका रीजन क्या है? न्यूटन का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, इसे लॉ ऑफ इनर्शिया, जड़त्व का नियम कहा जाता है। दोस्तों ध्यान से समझना एक बात, जड़त्व क्या होती है? इनर्शिया हमें कहता है, जड़त्व हमें कहता है कि अगर कोई भी चीज जिस भी स्टेट में है उसी स्टेट में रहना चाहती है, हमें चेंज नहीं पसंद, ना आपको ना मुझे। सपोज करो आप सो रहे हो, मम्मी आपको उठा दे, उठ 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 उठ, उठ, लोग आ रहे हैं, चल मेरे गेस्ट आ रहे हैं, <coughs> उठ काम कर, आपको चिढ़ मचेगी, बोले यार क्यों उठा रहे हैं, पागल हो क्या, सोने दो मुझे, गेस्ट तो बेले हैं, जब देखो मुंह उठा के हमारे घर आते ही नहीं, कोई काम नहीं है क्या मम्मी? हम चिढ़ते हैं क्योंकि हम रेस्ट में हैं तो हम रेस्ट में रहना चाहते हैं। सपोज करो आप गति में हो, आप रात को घूमने जाना चाहते हो, आपके रिलेटिव्स ने आके आपको रोका कि आप क्यों तू क्यों घूमने जा रहा है भाई, रात को नहीं घूमने जाना चाहिए, काम खराब होता है, ठीक है, लोग बिगड़ जाते हैं, कुछ हो जाएगा, तो आपको गुस्सा आता है कि आप कौन होते हो मुझे रोकने वाले, मैं तो घूमूंगा तो घूमूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हर एक व्यक्ति जिस अवस्था में है वो उसी अवस्था में रहना चाहता है और इसी चीज को हम लोग इनर्शिया कहते हैं, जड़त्व। जब कभी भी, जैसे अभी लड़की गाड़ी चला रही है, ये गाड़ी के अंदर है गति में, गाड़ी भी गति में, एकदम से अगर ये लड़की ब्रेक मारेगी तो गाड़ी आपकी रेस्ट में आ जाएगी, गाड़ी आराम में आ गई। लेकिन ये लड़की कहती कि मैं तो आराम में नहीं आना चाहती, मेरे में तो इनर्शिया है, मेरे में जड़त्व है, इसलिए ब्रेक बजने के बाद हम आगे को मूव करते हैं क्योंकि हमारी बॉडी मोशन में ही रहना चाहती है, हमारी बॉडी गति में ही रहना चाहती है। दोस्तों इसे जड़त्व कहा जाता है। Very very important. <coughs> क्लियर? नहीं सुल्तान यार, ये फर्स्ट टू फाइव के लिए नहीं है क्लास यार, फर्स्ट टू फाइव के लिए क्लास मैं टेन पी एम पे लेती हूँ, टेट पी आर टी वाले चैनल पे सबसे पहली बार, और वो क्लास मैंने आज टेन ए एम पे ले ली है, दस बजे अभी होके हटी, आप जाके पीछे देख लेना, दस बजे हुई है, कल रात दस बजे हुई थी और आज सुबह भी दस बजे हुई है, वो टेट पी आर टी चैनल पे है, ये टीजीटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे दोस्तों, which of the following is a part of skull bone? अगर मैं स्कल की बात करूं तो इसकी हड्डी का पार्ट क्या है? फेमूर है, नेजल है, ठीक है, आपका एल्टस है, या फिर आपका टीबिया है। जल्दी से बताओ आपकी स्कल बोन का पार्ट मेरे दोस्तों कौन सी वाली बोन होती है? <clears throat> शोएबा कह रही है inertia of study with you, thank you guys, thank you so much इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करने के लिए। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है, नेजल, NASAL, nasal, ठीक है। स्कल बोन का हिस्सा आपका नेजल बोन है। तो बोन ऑफ स्कल मेरे दोस्तों, इसके तीन थिन मेम्ब्रेन होते हैं जिन्हें आप मेनिंजेस कहते हैं, और ये प्रोटेक्ट करती है हमारी ब्रेन को। हमारे ब्रेन में एक सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड भी होता है, ये ये हमारे ब्रेन को ना कुशन की तरह एक्ट करता है। कोई भी शॉक हो, एक्सटर्नल कोई दिक्कत हो, उससे हमारे ब्रेन को बचा के रखता है। ब्रेन बचना बड़ा जरूरी है, ठीक है। दिमाग चला गया तो गेम ओवर। 29 बोन्स होती है हमारी स्कल के अंदर मेरे दोस्तों। और अगर मैं आपके नेजल बोन की बात करूं तो ये स्कल बोन का पार्ट है। एल्टस बोन की बात करूं तो ये आपका सर्विकल वर्टिब्रेट का पार्ट है, और फेमूर आपकी सबसे बड़ी बोन होती है और ये आपकी थाई बोन होती है। एग्जामिनर आपसे पूछे कि सबसे बड़ी लार्जेस्ट बोन कौन सी है तो आपकी फेमूर है, ठीक है। फेमूर जो है वो आपकी कैसी है, सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ी बोन जो है आपकी वो आपकी फेमूर बोन होती है, ध्यान रखना। अब नी बोन, आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन, सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट खींच लें। नी के अंदर जो बोन होती है वो पेटेला होती है, थाई के अंदर फेमूर होती है लार्जेस्ट बोन, एंकल में टैर्सल होती है, फिंगर्स के अंदर फ्लैंजेस होती है मेरे दोस्तों, रिस्ट में आपकी कार्पल्स होती है, अपर आर्म में आपकी ह्यूमेरस होती है, पाम के अंदर जो होती है वो मेटाकार्पल होती है, जो आपकी पाम के अंदर बोन है इसे मेटाकार्पल कहते हैं, और आपकी कान के अंदर जो बोन होती है उसे स्टेप्स कहते हैं। मेरे दोस्तों सबसे छोटी बोन जो है वो आपकी स्टेप्स है और सबसे बड़ी बोन जो है वो फेमूर है। अब एग्जामिनर फेमूर और स्टेप्स दोनों से क्वेश्चन आपके पेपर में पूछ सकते हैं, ठीक है। जल्दी से आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिनोमिना जिसमें हम रिमूव करते हैं बेसिक ऑक्साइड को धातु पे से इलेक्ट्रोप्लेटिंग करने से पहले, उसे क्या कहते हैं? आज तो यार बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, मजा आया आपको? मजा आया? आज हमने बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करे हैं, आपको पता नहीं चला, ठीक है। Back to fire, back to fire, धड़ाधड़ धड़ाधड़। इस क्वेश्चन का right answer option number B है, पिकलिंग। बहुत सारे लोग गैल्वीकरण, गैल्वनाइजेशन करेंगे। दोस्तों गैल्वीकरण क्या होता है, जब हम लोहे को प्रोटेक्ट करते हैं कि उस पर जंग ना लगे तो उसके ऊपर जिंक चढ़ाते हैं, उसको गैल्वनाइजेशन कहते हैं। लेकिन अगर मेरे पास कोई धातु है, इसके पास एक क्षार ऑक्साइड की लेयर है, मैं इसको साफ करना चाहती हूँ, तो मैं क्या करूंगी, पिकलिंग करूंगी। पहले इसको साफ करूंगी और उसके ऊपर, जैसे आपने बोला कि मैं बोलूंगी मैं इस ग्लास को गोल्ड प्लेट चढ़ाना चाहती हूँ, आप बोलो कि वाओ यार मैम ये तो गोल्ड प्लेटिंग वाला ग्लास है, ये तो बड़ा अच्छा ग्लास है, ठीक है, गोल्ड प्लेटेड ग्लास। तो सबसे पहले इसके ऊपर जो क्षारीय ऑक्साइड की लेयर है ना उसको मैं साफ करूंगी, रगड़ूंगी, जो मैं इसकी सफाई करूंगी उसको पिकलिंग कहेंगे। उसके बाद मैं इसके ऊपर सोने की परत चढ़ाऊंगी और आपको बोलूंगी लो मेरी तरफ से सोने की परत वाला ग्लास आपको गिफ्ट, तो उसको पिकलिंग कहा जाता है। <clears throat> गैल्वनीकरण क्या होता है कि लोहे पे जंग ना लगे तो हम इसके ऊपर जिंक की कोटिंग करते हैं, उसको गैल्वनीकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे दोस्तों, जो कंटेंट है आपकी interior cavity of eye ball में, उसको हम क्या कहते हैं बताओ? विट्रस ह्यूमर कहते हैं, डेंस जेली कहते हैं, वाटर कहते हैं, या फिर एक्वस ह्यूमर कहते हैं। एनबीएस टीजीटी 2019 के अंदर ये क्वेश्चन एग्जामिनर ने पेपर में पूछा था, ठीक है। और मंडे को सभी लोगों को मेरे साथ लाइव जुड़ना है। कितने बजे जुड़ना है? सिक्स पी एम पे जुड़ना है आपको लाइव मेरे साथ, ठीक है। छह बजे जो आप सोमवार को मेरे साथ लाइव आओगे दोस्तों, इस क्लास के अंदर हम लोग E M E M R S और बी एस पी दोनों को फोकस करते हुए एक धमाकेदार सेशन में लूंगी, जिसमें मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगी, ठीक है। मेरी उम्मीद है कि पचास क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊं, तो इसकी पीपीटी के ऊपर मैंने काम करना स्टार्ट भी कर दिया है, तो फिफ्टी क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगी, लेकिन आपको लाइव आना पड़ेगा यार, मुझे भी तो आपकी एफर्ट दिखनी चाहिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका एक्वस ह्यूमर है। तो दोस्तों आपका जो एंटीरियर पार्ट होता है फ्रंटल आई का, इसका ये जो पार्ट है इसको हम एक्वस ह्यूमर कहते हैं। तो ये आपका एक्वस ह्यूमर है। अगर आंख के अंदर बात करें तो आपका विट्रस ह्यूमर है। मेरे पीछे आपको दिख रहा है <clears throat> ये देखो, ये जो पार्ट है ये आपका एक्वस ह्यूमर है ये, और ये जो पार्ट इस आंख के अंदर यहाँ पे आई बॉल में, इसे विट्रस ह्यूमर कहा जाता है। तो ये आपका विट्रस ह्यूमर है और ये जो आपका है इसे हम एक्वस ह्यूमर कहते हैं मेरे दोस्तों। तो ये ध्यान में रखना, क्वेश्चन आपका पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बताना है कि कौन सी अभिक्रिया संभव है। Which of the following reaction is possible? Aluminium zinc sulphate के साथ लगे, कॉपर जिंक सल्फेट के साथ लगे, आयरन जिंक सल्फेट के साथ, या फिर कॉपर ZnSO4 के साथ। निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया आपकी संभव है, ये आपको बताना है। कम ऑन, चलो भाई जल्दी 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 बता दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर, और सभी लोग एक एक लाइक लाइक भी ठोक दें क्लास के अंदर जिन्होंने अब तक कक्षा को लाइक नहीं किया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, A L Z N S O four संभव है। मैंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि मेरे दोस्तों कहानी सारी रिएक्टिविटी सीरीज की है। एक आपको दिया एल्यूमिनियम और जिंक। देखो जिंक की बात करूं तो ये रहा एल्यूमिनियम, ये रहा एल्यूमिनियम जिंक से ऊपर है, ठीक है। तो अगर मेरे पास ZnSO4 है तो एल्यूमिनियम में इतनी ताकत है कि वो जिंक को हटाकर एल्यूमिनियम ZnSO4 के साथ रिएक्शन कर लेगा, क्योंकि रिएक्टिविटी सीरीज में एल्यूमिनियम जिंक से ऊपर है, कॉपर भी नीचे, आयरन भी नीचे, बाकी ये रिएक्शन नहीं कर सकते। कोड में ऑलरेडी बता चुकी हूँ, केदारनाथ भाई कमाली आलू जरा फीके नीके से पकाता है, क्यों है ऐसे आलू पकाता, याद रखना <laughs> ठीक है। Azimuthal quantum number P and F orbital के लिए रिस्पेक्टिवली क्या होगा बताओ। ठीक है, तो आज की टेस्ट का ये लास्ट क्वेश्चन है गाइस। मैंने आज आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा दिए, ठीक है। और I hope आपको अपनी प्रोग्रेस अच्छी लगी होगी कि मैम हमें आ रहा है। दोस्तों आ रहा है, मैं चैट के अंदर तो देख पा रही हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को आ रहा है, तो अगर आ रहा है आपको अपनी प्रोग्रेस दिख रही है, बहुत बढ़िया। प्लीज सेशन के लिंक को कॉपी करके शेयर कर देना, जहां जहां पहुंचा सकते हो, जहां जहां पे स्टूडेंट्स हैं, मेरे स्टूडेंट्स हैं, सब तक पहुंचा दो, ताकि ये क्लास वो देख लें और टीजीटी पीजीटी पेपर में चार चांद लगा दें। तो अब मंडे से हम लोग बीपी, बीपीएससी और मेरे दोस्तों साथ ही साथ ईएमआरएस दोनों के ऊपर फोकस करेंगे। बायो केमिस्ट्री फिजिक्स तीनों के क्वेश्चन हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। और एकदम धमाकेदार शानदार क्लास रखेंगे और आपका पेपर पास करवाने की गारंटी मेरी। बस लाइव जुड़ना है, एक लाइक ठोकना है सेशन में, मुझे दो चीजें चाहिए आपसे, और एक सेशन को शेयर कर देना। तीन चीजें अगर आप मुझे दे दो तो मैं दिन रात एक करके आप लोगों के लिए एफर्ट करके पेपर को पास आपके करवा दूं, समझ गए। और आज के लिए ही टाइम सिर्फ <clears throat> ठीक है, चेंज था मेरे दोस्तों, सिर्फ आज के लिए ही टाइम चेंज था। उसका रीजन क्या है आज के लिए, बिकॉज यार आज सैटरडे है, मेरा एक्चुअली ना कोई फैमिली फंक्शन हो सकता है। मैंने वैसे तो मना कर दिया अपनी मम्मी को कि मैंने नहीं जाना, ठीक है, स्टूडेंट्स का पेपर है, लेकिन अगर इन केस यार गलती से धक्के से लेके जाते वो मुझे, तो अगर मैं शाम को छह और दस बजे आपकी क्लास लेती रात को, बाई चांस एक परसेंट चांस ऐसा रह जाता कि मैं ना लाइव आ पाती, तो आप लोगों की क्लास मिस हो जाती। जस्ट इसके लिए आज टाइम चेंज करके मुझे लालच हो गई कि यार नहीं यार पढ़ाना तो है ही यार, क्लास नहीं मिस कर सकते, जो मर्जी हो जाए, दुनिया एक तरफ मेरे स्टूडेंट्स एक तरफ। ठीक है, आई होप ये क्लियर है सभी को। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होमवर्क के नीचे दे देना। बेहतरीन क्लास शोएबा ने लिखा, थैंक यू शोएबा। ठीक है, एंड सुनो गाइस, जिस जिसको कोर्स लेने हैं ना, कोई भी टीजीटी पीजीटी के आप फर्दर भी एग्जाम की तैयारी करोगे, मैं उसमें पढ़ाऊंगी, आप रितिका कोड को यूज करके कोर्स ले सकते हो, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, वीडियो के नीचे जो लिंक है उसको दबा के R I T I K A Ritika दबाना है और आप डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, आप कोई भी कोर्स बाय कर सकते हो। अच्छे से डीपली कॉन्सेप्ट्स को समझना है तो कोर्स के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, मैं मेरे दोस्तों वहां पे एकदम मस्त मस्त तरीके से आपको और अच्छे से डीपली कॉन्सेप्ट्स बीच की थ्योरी ए टू जेड समझा दूंगी। तो bye friends, thank you so much, thanks for watching, अपन मिलते हैं, ठीक है, टेक केयर सभी को और धन्यवाद आज भी लाइव।